Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with the rose.
Hello everybody, आप सब कैसे हो? I know I know मैं काफ़ी टाइम के बाद व्लॉग कर रही हूँ। I am very sorry but अब से मैं रेगुलर रहूँगी। तो मेरे दिन की शुरुआत होती है हॉस्पिटल विज़िट से। मैं आई हूँ इस वक्त Jagjivan Ram Hospital, जो कि है मुंबई सेंट्रल में। ये एक रेलवे हॉस्पिटल है। तो मुझे यहाँ पे पहले ऐसे टिकट लेने पड़ते हैं और काफ़ी ज़्यादा वेटिंग एरिया था वहाँ पे। तो वहाँ पे वेट किया मैंने और साथ में मैंने अपना थोड़ा ऑफिस का काम भी क्लियर कर लिया, because work from home है तो हमें उसका फ़ायदा तो उठाना ही पड़ेगा। उसके बाद मेरी ट्रेन थी पुणे के लिए, सो मैं आ गई हूँ दादर स्टेशन। यहाँ से आपको हर एक घंटे में पुणे जाने की ट्रेन तो मिल ही जाएगी। और मेरा ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी ख़राब है ट्रेन के मामलों में, तो मेरी काफ़ी ज़्यादा ट्रेन छूट जाती है। तो अच्छा ही है कि मैं जल्दी आ गई हूँ। मेरे पास है दो लगेज। कल ऑफिस में ट्रेडिशनल डे सेलिब्रेट करने वाले हैं, तो इसलिए मुझे काफ़ी ज़्यादा लगेज लेके जाना पड़ रहा है। और मैंने यहाँ पे थोड़ा अपने आप को रिकॉर्ड करने का ट्राई किया, पर मेरा फ़ोन मुझे भूत जैसा क्यों दिखा रहा है? अरे भाई क्या हो गया तुमको? लो। और अब तो मैं एकदम उजड़ा चमन जैसी दिख रही हूँ, क्योंकि मुंबई की ह्यूमिडिटी ने मेरा तो हाल बेहाल कर दिया है। आज जैसा कि आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा गर्मी है। दो बजे की मेरी ट्रेन है कोणार्क एक्सप्रेस, जो मुझे करीबन साढ़े पाँच बजे पुणे पहुंचा देगी। तो इंतज़ार करते करते मैंने सोचा कि ऑफ़िस का थोड़ा काम ही क्लियर कर लें। Hash tag work from home. और ये लो, ये मेरी ट्रेन आ गई कोणार्क एक्सप्रेस। इस समय दादर स्टेशन पे तो ज़्यादा भीड़ है नहीं, पर कोणार्क एक्सप्रेस में पूरी ट्रेन भर के चलती है। ये भुवनेश्वर तक जाती है, दो दिन का सफ़र पूरा करती है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें तो पुणे जाना है, जो कि हम चार घंटे में कवर कर लेंगे। फ़िलहाल ये ट्रेन में काफ़ी ज़्यादा रश है और थाने कल्याण आते आते तो इसमें ऐसा लगता है कि जितनी सीट नहीं है उससे ज़्यादा लोग आ जाते हैं इसके अंदर। सो, अगर आप इस ट्रेन में कभी ट्रैवल कर रहे हो तो आपको पता होगा, और अगर नहीं कर रहे हो तो प्लीज़ मत ही करना, because इससे अच्छा आप चेन्नई एक्सप्रेस, हैदराबाद एक्सप्रेस में ट्राई करें। भुवनेश्वर एक्सप्रेस में काफ़ी ज़्यादा भीड़ चलती है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल के बाद ये ट्रेन सिर्फ हर स्टेशनों पे दो मिनट रुकती है। इसमें हर बड़ी में आपको सब कुछ मैनेज करना पड़ता है, सो it's very difficult. तो मैं दादर स्टेशन से चढ़ चुकी हूँ। ये देखिए ग्रीन झंडी भी मिल चुकी है इस ट्रेन को। फ़िलहाल ये ट्रेन आगे जा कर के एक घंटा लेट हो जाती है और मैं पहुँच गई हूँ पुणे। पुणे में पूरा कीचड़ कीचड़, बारिश। जब भी मैं पुणे आऊँ ना, बारिश तो होती है, पता नहीं क्या है। मैं बारिश लाती हूँ क्या? <laughs> ऐसा लगने लगा है। और मेरे पास इतना हैवी लगेज है ना, उसको लेकर के पूरा चढ़ना पड़ रहा है। लिफ्ट भी है पर लिफ्ट तक जाने की हिम्मत नहीं है, तो मैंने सोचा कि ये जो ब्रिज है मैं वही चढ़ लूँ और मैं आपको दिखाऊँगी कि पुणे स्टेशन पे इवनिंग में सिक्स थर्टी को कितना ज़्यादा रश रहता है। तो अगर आप आ रहे हो तो आप ये सब चीज़ें ध्यान रख के आओ कि आपको किस टाइमिंग पे आना चाहिए, because आप देख रहे हो कि इस समय यहाँ पे काफ़ी बारिश हो रही है, तो ये लेकर के भी काफ़ी ज़्यादा रश है यहाँ पे। यूजुअली मैं बस से जाना प्रेफर करती हूँ because मुझे हर जगह वहाँ पे पता है, तो मैं फुरसुंगी बस से जाती हूँ। पर फ़िलहाल अभी बारिश हो रही है तो मैं उतना दूर मैं चल के जा नहीं सकती हूँ। अगर आपको बस लेना है तो आपको थोड़ा चल के आगे जाना पड़ेगा बस स्टैंड तक। तो फ़िलहाल यहाँ बारिश है तो मैंने ऑटो कर लिया है, ओला ऑटो। ये मुझे फुरसुंगी में टू हंड्रेड में पहुँचा देगा। वैसे तो बस अगर आप लो तो आप अंडर हंड्रेड रुपीज़ पहुँच सकते हो Fursungi area. So let's go to our destination home. So इसी के साथ मेरा छोटा सा प्यारा सा व्लॉग का दी एंड होता है। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा मेरा <laughs> छोटा सा कमबैक। इसके बाद काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस आने वाले हैं, तो stay tune and please keep watching, subscribe my channel and live a very happy exciting life and be with Anki.
Feeling like it's out gear, driving towards the sun with a rose and a gun.
Bye.
Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.